ये नॉर्मल ज़िंदगी है और ये है टेयर डाउन वाली ज़िंदगी। आज मैं इस pixaplay projector, जो कि एक mini projector है, इसका teardown करके आपको इनसाइड के सारे पार्ट्स इसके दिखाने वाला हूं। वैसे ये projector बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है, अभी तक कोई भी परेशानी इस projector में नहीं है, लेकिन teardown मैंने काफ़ी सारे प्रोजेक्टर्स का किया है तो चुल मची हुई है। देखते हैं कि इसके इनसाइड पार्ट्स क्या बड़े projector की तरह ही है। तो स्वागत है BR Tech Films में। सबसे पहले इसका साइड पैनल हमें निकालना पड़ेगा और उसके लिए नीचे जो रबड़ पैडिंग है इसको हमें हटाना पड़ेगा। एक पहले से ही हट चुकी है और पता नहीं मैं कहाँ रख के उसे भूल चुका हूँ। अब ये हटाने के बाद में सबसे पहले यहाँ पे दो स्क्रूज हैं, इन स्क्रूज को हमें यहाँ पे ओपन करना है। ये स्क्रूज जैसे ही ओपन करेंगे तो उसके बाद में जो हमारा साइड पैनल है वो ईजिली बाहर निकल जाएगा। लेकिन do not try this at home, क्योंकि इससे आपका projector खराब हो सकता है। अब ये मैंने साइड पैनल यहाँ पे निकाल दिया और यहाँ पे स्पीकर जो है इसका अब विजिबल हो रहा है। इन केस आपके projector में धूल मिट्टी आती है तो आप इसको इस तरह से ओपन करवा सकते हैं किसी प्रोफेशनल के द्वारा और क्लीन कर सकते हैं। वारंटी में है तो सर्विस सेंटर ही लेके जाना। ये वाला स्क्रू और खोल दिया है मैंने और ये वाला जो हिस्सा है ये भी अब मैं बाहर निकाल देता हूँ। तो इसको खोलने में थोड़ा सा तामझाम ज़रूर है, लेकिन अब मैं यहाँ पे से खोल के दिखा रहा हूँ ताकि एक कमेंट भी आया था ना इसी projector के रिव्यू पे, उनके projector में डस्ट चली गई है तो उन्होंने कहा था ओपन करके बता दो सफाई कैसे होगी। सफाई तो मुझे करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरे projector में इतनी डस्ट नहीं है। बाकी इस projector में की स्टोन का ऑप्शन भी नहीं है। अभी आगे वाला पैनल खोलना है और यहाँ पे भी मैंने थोड़ी सी गलती कर दी थी क्योंकि मैंने ध्यान नहीं दिया। ऊपर की तरफ में एक स्क्रू है ये वाला, तो ये स्क्रू जो है ओपन करने के बाद में जो है ये वाला पैनल भी निकल जाएगा। तो वो स्क्रू मैंने खोल दिया और उसके बाद में ये पैनल जो है इसे ईजिली मैंने यहाँ पे पुल आउट कर दिया और अब ये projector पूरी तरीके से ओपन हो चुका है। अब सामने की तरफ में फ़ैन लगा है जो इसका ब्लोअर फ़ैन है, सिंगल फ़ैन है इसमें और सिंगल स्पीकर इसमें लगा हुआ है। अब इसका जो पीसीबी बोर्ड है उसको निकालते हैं यहाँ पे। तो ये जो पीसीबी बोर्ड है इसके ऊपर सबसे पहले हमें एलसीडी की जो रिबन वायर है इसको हटाना पड़ेगा। ये लॉक यहाँ पे निकल चुका है तो इस लॉक को फिलहाल में मैं साइड में रख देता हूँ जिससे ये वायर सिक्योर रहती है, अपने आप नहीं निकलती। तो ये एलसीडी की वायर को सबसे पहले मैंने यहाँ पे निकाला है। उसके बाद में यहाँ पे कुछ स्क्रूज हैं जिन्हें मैं फटाफट से अब ओपन कर लेता हूँ। एक स्क्रू को छोड़ के सारे स्क्रू मैंने ओपन कर दिए और ये सेंटर वाला स्क्रू मैं हटा रहा हूँ और नीचे दो वायर मैंने निकाल दिए हैं। ये वायर जो है एक फ़ैन की है और एक वायर जो है वो इसके लैंप की है। तो ये वायर मैंने निकाल दिया है। एलसीडी की वायर को हमने पहले निकाल दिया था और यहाँ पे स्पीकर की वायर भी लगी हुई है जिसको अब मैं यहाँ पे निकाल देता हूँ। अब पीसीबी जो है वो डिस्कनेक्ट हो चुकी है और ईजिली ये पीसीबी यहाँ पे अब बाहर आ चुकी है।
इनकेस आपको पीसीबी की एक क्लोजर लुक चाहिए तो वो मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ। तो पीसीबी की क्लोजर लुक ये रही आपके सामने। सामने की तरफ में हीट सिंक लगी हुई है, सारे ही पोर्ट्स इसी पीसीबी में है। तो ये हमारा मेन कंपोनेंट है, इसे अब साइड में रखते हैं। अब यहाँ पे ये वाला जो पैनल है प्लास्टिक का, इसको हमें हटाना है और ये पैनल बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि जितनी भी लाइट पास होती है लैंप से वो इसी के अंदर होती है। अगर ये पैनल हमने हटा दिया तो फिर projector ठीक से काम नहीं करेगा क्योंकि लाइट फिर लीक हो जाएगी, बाहर की तरफ में आ जाएगी। यहाँ पे मैंने एलसीडी की वायर को भी जो है ईजिली यहाँ पे निकाल दिया है और एक ये जो वायर है, जो लैंप की वायर है, इसको भी मैंने यहाँ पे हटा दिया है और अब projector हमारा पूरे तरीके से ओपन हो चुका है। इसमें कीस्टोन करेक्शन नहीं है इस projector में, सिर्फ फोकस की नॉब है। एक बहुत ही बजट projector है, mini projector है और इसकी एलसीडी आप देखिए कितनी छोटी सी एलसीडी इसमें लगी हुई है। बाकी इसमें पार्ट्स उसी तरीके से हैं दे रखे सारे जैसे एक नॉर्मल projector में होते हैं। बस ये है कि यहाँ पे हर चीज़ को छोटा कर दिया गया है, कॉम्पैक्ट डिज़ाइन बना दिया गया है। तो projector के अंदर के पार्ट्स वही हैं सारे। projector की वर्किंग के ऊपर मैं बहुत पहले एक वीडियो बना चुका हूँ, तो यहाँ पे ज़्यादा चीज़ें हम डिस्कस नहीं करेंगे। बेसिकली मैंने इसको टेयर डाउन करके यही देखना था कि इनसाइड पार्ट्स क्या हैं। तो ये है इसका एक लुक, पहले ये कैसा था और अभी ये है इसके सारे पार्ट्स जिनको मैंने डीअसेंबल कर दिया है। अब बेसिकली जब हम projector ओपन करते हैं ना, तो ऐसे में डस्ट जाने का प्रोसेस जो है वो बहुत ईजी हो जाता है projector के लिए। फिलहाल में मैंने इसका ये ब्लोअर फ़ैन यहाँ पे बाहर निकाल दिया और मेरा फ़ैन भी बिल्कुल क्लीन है, फ़ैन के अंदर भी किसी तरह की कोई डस्ट नहीं है। जैसा मैंने कहा मेरा projector बिल्कुल ठीक तरीके से काम कर रहा था। अब मैं यही कहूँगा ये projector जब हम ओपन करते हैं तो ऐसे एनवायरनमेंट में करना चाहिए जहाँ पे डस्ट ना हो, क्योंकि ओपन करने के बाद इसमें डस्ट जल्दी से जा सकती है। और projector कैसे क्लीन करना है उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, अभी मैंने वो ब्लैक प्लास्टिक वाला पैनल नहीं लगाया है। ऐसे में अगर मैं इसकी डायरेक्ट सारी वायर्स को लगा देता हूँ तो ऐसे में projector काम तो ज़रूर करेगा, लेकिन प्रॉपर तरीके से नहीं, क्योंकि वो जो ब्लैक पैनल है वो पूरे लैंप वाले एरिया को सील करके रखता है। तो फिलहाल मैं जस्ट इसको ऑन करके देख रहा हूँ कि ये काम करता है या नहीं करता। फिलहाल में अभी मैंने कोई भी चीज़ को प्रॉपरली यहाँ पे कनेक्ट नहीं किया है। तो लाइट यहाँ पे आ चुकी है। इस projector में पहले लाइट आती है, ब्लिंक होती है, फिर स्टेबल होती है। उसके बाद में जब हम पावर बटन दबाते हैं तो फिर से लाइट ब्लिंक होती है और फिर ये स्टार्ट होता है। तो इसे ऑन होने में भी जो है तकरीबन एक मिनट का समय लग जाता है। तो यहाँ पे ये जो पावर बटन है मैं इसको दबा रहा हूँ, रिमोट का इस्तेमाल मैं यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ और अडाप्टर मैंने इसका ऑलरेडी लगा दिया। और आप देख सकते हैं अंदर की तरफ में कितनी ब्राइट रोशनी आ रही है, क्योंकि जो projector के लैंप होते हैं ना काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते हैं। ये तो वैसे भी एक mini projector है, तभी भी इसका लैंप इतना पावरफुल है। जो बड़े-बड़े प्रोजेक्टर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा लाइट को प्रोड्यूस करते हैं, इसीलिए इनमें फैंस लगे होते हैं ताकि ये जल्दी से हीटअप होके बंद ना हो।
तो ये है इस projector के सारे पार्ट्स, मैंने अब आपको ओपन करके दिखा दिया है। आप देख सकते हैं कि projector के अंदर के पार्ट्स क्या हैं और ये बेसिक पार्ट्स हैं, पीसीबी है और उसके अलावा यहाँ पे फ़ैन लगा है, स्पीकर लगा है और अंदर लैंप के साथ में पोलराइज ग्लास, एलसीडी, पीछे की तरफ में हीट सिंक, ये सारी चीज़ें लगी है। चलिए अब वापस से इसको जो है असेंबल कर देते हैं। तो इसकी ओपनिंग मैंने आपको पूरी तरीके से दिखा दिया। अब मैं इसको वापस असेंबल कर देता हूं और उसके बाद में एक बार फिर से टेस्ट कर लूँगा कि projector हमारा ऑन होता है या फिर नहीं होता है। वैसे ऑन हो जाएगा क्योंकि मैंने और किसी चीज़ के साथ में छेड़खानी नहीं करी है। फाइनली अब मैंने इसको असेंबल कर दिया और ये जो पीसीबी वाला एरिया है अब मेरे को इसको लगा के इसकी वायर्स को प्रॉपरली अब कनेक्ट करना है। पीसीबी में ही सारे पोर्ट्स होते हैं और यहाँ पे सबसे पहले मैंने लैंप की वायर लगा दी है। इसके बाद में मैंने यहाँ पे जो है इसके फ़ैन की वायर को लगा दिया है। फिलहाल में मैं इसको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से लगा रहा हूँ। ये स्टेप भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जिस तरीके से हमने इसे ओपन किया है मैं चाहता हूँ उसी तरीके से ये वापस क्लोज हो जाए ताकि फ्यूचर में किसी तरह की कोई परेशानी इसमें ना हो। अब बची है इसकी एलसीडी की वायर जिसको मैंने ऑलरेडी यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। स्पीकर की वायर को भी अब मैं पीछे की तरफ में यहाँ पे कनेक्ट कर रहा हूँ। तो अब हमारा projector वापस से रेडी हो चुका है फिर से यूज़ करने के लिए। तो टीयर डाउन में मैंने आपको सारी चीज़ें दिखा दी हैं। अब इसका जो बस कवर है मुझे उसे लगाना है। और हाँ देखिए, इस वीडियो को बनाते हुए क्या हुआ था ना, इसका जो जितने भी पार्ट्स हैं ना काफ़ी नाजुक पार्ट्स हैं, तो मुझे थोड़ी सी दिक्कत भी हुई थी इसको ओपन करते टाइम और क्लोज़ करते टाइम भी। इसीलिए मैं ये कहता हूँ कोई भी इलेक्ट्रॉनिक हो अगर वो वारंटी में है उसे सर्विस सेंटर ले जाएं और अगर वो वारंटी में नहीं है तो किसी प्रोफेशनल की मदद ही लें उसको रिपेयर या उसकी सर्विस करने के लिए। अब देखिए नीचे वाला एरिया जो है यहाँ पे ये बंद नहीं हो रहा था तो इसमें भी मुझे काफ़ी देर लगी थी और मैंने आराम से किया। ये काम जो है ना इत्मीनान से ही करने चाहिए वरना तकलीफ़ आ जाती है, ऐसी चीज़ों में दिक्कत आ जाती है। और फाइनली थोड़ी सी मुशक्क़त करने के बाद में ये जो पैनल है वो क्लोज़ हो गया। अब इसके बाकी के पार्ट्स भी मैं यहाँ पे फटाफट से लगा देता हूँ। जो भी इसके स्क्रूज हैं उनको मैं लगा देता हूँ क्योंकि मैंने इसको आपको ओपन करके भी दिखा दिया है और वापस मैं इसको अब बंद कर रहा हूँ। साथ ही में मैं ये चीज़ बताना चाहता हूँ क्योंकि मैं चैनल पे लगातार आपको अलग-अलग तरह के गैजेट्स दिखाता हूँ, तो आप अगर गैजेट्स में इंटरेस्टेड हैं तो ही subscribe कीजिए चैनल को। मैं सिर्फ projector नहीं दिखाता और projector की वीडियो मैं अब जल्दी से लाने भी नहीं वाला हूँ, समय लगेगा, लाऊंगा तो एक अच्छी वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों के लिए। बाकी रिसेंटली मैंने काफ़ी सारे गैजेट्स अमेज़न से खरीदे थे जिनका रिव्यू मैं एक एक करके आपको दे रहा हूँ। बहुत सारे वीडियो मेरे रेडी हैं, कुछ वीडियो में एडिटिंग बाकी है, वो वीडियोस आपको जल्द मिलते रहेंगे चैनल पे। आपका सपोर्ट चैनल पे ज़रूरी है, आप लोग सपोर्ट बना के रखेंगे तो मैं आपके लिए काफ़ी सारे नए नए गैजेट्स के वीडियो लेके आता रहूँगा। फिलहाल में अब ये projector मैंने जो है कंप्लीटली पैक कर दिया है। यहाँ पे मैंने इसकी अडेप्टर वायर भी लगा दिया और जैसा मैंने बोला इसको एक से दो मिनट का समय लग जाता है ऑन होने में।
तो अब ये ऑन हो चुका है और projector मेरा ठीक तरीके से काम कर रहा है। आपको ये वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, कोई मन में सवाल है तो नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए। और हाँ, अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, बात बात करना चाहते हैं, मुझे Instagram पे फॉलो कीजिए। आजकल मैं थोड़ा कम एक्टिव हूँ, लेकिन जब भी मैं आपका मैसेज देखूंगा या कमेंट देखूंगा तो मैं रिप्लाई ज़रूर करूंगा। चैनल को subscribe कीजिए BR Tech Films. और हाँ, अब हमारा शॉर्ट चैनल भी आ चुका है जहाँ पे गैजेट्स के शॉर्ट्स लाता हूँ। अगले वीडियो में मिलूंगा।